आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, आज पढ़ेंगे हम एक पाठ जिसका शीर्षक है राम का राज्याभिषेक। यह राम कथा है। राम कथा का अर्थ होता है कि इसमें भगवान राम के बारे में हमें बताया गया है और यह पाठ कक्षा छह की पुस्तक बाल रामायण से लिया गया है। इस पुस्तक को मधुकर उपाध्याय जी के द्वारा लिखा गया है। अभी तक हमने अपने विभिन्न विभिन्न वीडियो में विभिन्न विभिन्न भागों को पढ़ लिया है, जिसमें राम के बचपन से लेकर उनके अंतिम चरण तक हमने पढ़ा है। हमने ये भी जाना कि राम का बचपन कैसा था, फिर उनकी सूरवीर, उनके पराक्रमी होने के बारे में, उनके सीता के साथ विवाह के बारे में, फिर जब राम का राज्याभिषेक होने की बात आई तो किस तरह से रानी कैकेयी ने उन्हें वनवा चौदह वर्ष का वनवास मांग लिया था और अब जो जब वो चौदह वर्ष वनवास में रहे तो वहाँ उन्हें किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा और अंत में उन्होंने लंका पर विजय हासिल की। अब जो इसका अंतिम भाग है जिसका शीर्षक है राम का राज्याभिषेक। अब राम के जो चौदह वर्ष थे वनवास के, अब वह पूरे हो चुके थे और किस प्रकार से जो किस प्रकार से अब राम का राज्याभिषेक किया जा रहा था। तो लेखक ने हम अभी हम इसका पहला भाग पढ़ेंगे। तो लेखक ने लिखा है कि जो विभीषण है वह चाहते थे कि राम कुछ दिन लंका में रुक जाएं। अब हमने अपने पिछले भाग में देखा था कि जब राम ने लंका पर विजय हासिल की थी तो उन्होंने अब जो रावण की मृत्यु के बाद उन्होंने वो रावण का जो राज सिंहासन था वह विभीषण को राज्याभिषेक कर दिया था। और जब विभीषण थे वो चाहते थे कि राम कुछ दिन उनके साथ लंका में रुक जाएं, नई लंका में, क्योंकि अभी तक जो लंका थी वहां पर रावण का रावण का। जब विभीषण ने अपनी इच्छा राम को बताई तो उन्होंने कहा तो उन्होंने अपनी इच्छा राम को बताई और उसका कारण भी बताया कि मैं चाहता हूँ कि आप कुछ दिन यहाँ विश्राम कर लें, युद्ध की थकान उतर जाएगी, वैसे इसमें मेरा स्वार्थ भी है। और अब जब विभीषण को राज्याभिषेक कर दिया जाता है तो वो राम से कहते हैं कि मैं कुछ चाहता हूँ कि कुछ दिन आप यहाँ पर आराम करें और आपने जो इतना भीषण युद्ध किया है उसकी थकान भी उतर जाएगी। वैसे इसमें मेरा स्वार्थ भी है क्योंकि आपके सानिध्य और रीति नीति सीखने का अवसर, आपने यह नगरी देखी भी तो है। अब जो विभीषण के हैं वह राम से आग्रह करते हैं कि आप कुछ दिन लंका में रुक जाइए और साथ ही साथ वो अपने अपनी बात भी रखते हैं कि इसमें मेरा भी स्वार्थ है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अगर मैं आपके सानिध्य में रहूँगा तो मुझे आपसे नीति रीति सीखने का अवसर भी मिलेगा और आपने यह नगरी देखी भी तो नहीं है, इसीलिए मैं आपको इस पूरी नगरी का भ्रमण करवाऊंगा। तो जब विभीषण अपनी अपनी बात राम के सामने रखते हैं तो राम ने उनसे कहा कि राम ने लंका नगरी में कदम नहीं रखा था। सीता से मिलने हनुमान गए दो बार, अंगद गए, लक्ष्मण भी हो आए। विभीषण के राज तिलक के समय राम उस नगरी से दूर ही रहे। अब जो राम थे वह एक बार भी लंका में नहीं गए थे, क्योंकि लंका में उनकी बुरी यादें जुड़ी हुई थी और राम ने अभी तक लंका नगरी में कदम भी नहीं रखा था। सीता से मिलने हर बार हनुमान ही गए थे और वो दो बार सीता से मिलने गए थे। और जो किष्किंधा के जो युवराज हैं अंगद, वह भी लंका गए थे और लक्ष्मण भी विभीषण के राज्य तिलक के समय लंका में होकर आए थे। लेकिन ना राम लंका नगरी से हमेशा दूर ही रहे। अब जब विभीषण राम से आग्रह करते हैं कि वह कुछ दिन लंका में और समय बिताएँ, तो राम कहते हैं कि यह संभव नहीं है मित्र। राम ने कहा कि वनवास के चौदह वर्ष पूरे हो गए हैं। अब राम विभीषण से कहते हैं कि मेरा यहाँ पर रुकना संभव नहीं है और मेरे वनवास के चौदह वर्ष पूरे हो गए हैं। तो हमने अपने पिछले भाग में देखा था कि जो कैकेयी है वह दशरथ से वचन मांगती हैं कि आप मेरे पुत्र भरत को अयोध्या का राज सिंहासन दे देंगे और राम को चौदह वर्ष का वनवास दे देंगे। तो अपने पिता का कर्तव्य, अपने विचार, पिता का वचन का कर्तव्य पालन करने के लिए राम चौदह वर्ष वनवास में चले जाते हैं। तो राम अब कहते हैं कि मेरे चौदह वनवास के चौदह वर्ष अब पूरे हो गए हैं और मैं मैं अपने वचन के अनुसार मैं तत्काल अयोध्या वापस लौटना चाहता हूँ। भरत मेरी प्रतीक्षा कर रहे होंगे। जाने में विलंब हुआ तो वे प्राण दे देंगे। विलंब का अर्थ है देरी। अगर मुझे अयोध्या जाने में देरी हुई तो मेरा जो भाई है भरत, जो रानी कैकेयी और राजा दशरथ के पुत्र हैं और जो अभी अभी अयोध्या का राजकाज संभाल रहे हैं, अगर मैं अयोध्या नहीं पहुँचा तो वह अपनी प्राण त्याग देंगे। उन्होंने प्रतिज्ञा की थी और मैं उनकी प्रतिज्ञा से बंधा हुआ हूँ। और राम विभीषण को बताते हैं कि भरत ने प्रतिज्ञा ली थी कि अगर आप चौदह वर्ष के बाद अगर आप उसके एक दिन भी आपने बढ़ाया और अगर आप अयोध्या वापस नहीं आए तो मैं अपने प्राणों की का की आहुति दे दूँगा। और राम कहते हैं कि मैं उनकी प्रतिज्ञा से बंधा हूँ और भरत ने जो प्रतिज्ञा ली थी वह प्रतिज्ञा राम से बंधी हुई है। अब विभीषण राम से अलग नहीं होना चाहते थे। अब जो विभीषण थे वो राम के अनन्य भक्त थे और वह राम की शरण में ही रहना चाहते थे और राम से राजकाज और रीति नीति के गुण सीखना चाहते थे। अब वो राम से कभी अलग नहीं होना चाहते थे और राम ने उनका अनुरोध आराम ने अस्वीकार कर दिया था, पर वे निराश नहीं थे। और जब राम ने अयोध्या में ना रुकने का, जब राम ने अयोध्या वापस लौटने के बात उनसे कही तो वह निराश नहीं हुए थे। उन्होंने इस बार राम के सामने एक नया प्रस्ताव रखा।
मेरी इच्छा है कि मैं आपके राज्याभिषेक में उपस्थित रहूँ, मुझे अपने साथ चलने की अनुमति दें। और जब राम ने विभीषण की पहली बात को नहीं माना और वो अयोध्या में रुकने के लिए तैयार नहीं हुए तो तो राम ने राम ने तो विभीषण ने अब दूसरी प्रस्ताव, दूसरा प्रस्ताव रखा और राम से कहा कि मैं चाहता हूँ कि मैं आपके साथ अयोध्या चलूँ और आपके राज्याभिषेक में उपस्थित रहूँ। तो राम ने उनका यह आग्रह स्वीकार कर लिया था। आग्रह का मतलब होता है विनती निवेदन। तो राम ने उनका यह निवेदन स्वीकार कर लिया था और राम बोले कि आप मेरे लिए यात्रा की व्यवस्था कर दें। अब जो राम थे, उन्होंने विभीषण को से से कहा कि आप मेरे अयोध्या जाने के लिए यात्रा की व्यवस्था कर दें। राम ने विभीषण की विनती मान ली तो सुग्रीव और हनुमान आगे आए। जब राम ने विभीषण को अपने साथ अयोध्या में जाने के लिए मन, मान ली, जब वो मान गए तो अब उसके बाद सुग्रीव और हनुमान भी आगे आए। राम ने उन्हें भी अयोध्या आमंत्रित किया। विभीषण का पुष्पक विमान उन्हें ले जाने के लिए तैयार था। अब जो लंका में जो राजा विभीषण के पास जो उनका पुष्पक विमान था तो उसी पुष्पक विमान के द्वारा राम, लक्ष्मण और सीता उसी विमान में बैठकर यात्रा करके वह अयोध्या नगरी में पहुँचे थे। तो अब जब विभीषण भी राम के राज्याभिषेक के लिए जा रहे थे तो राम ने अब सुग्रीव और हनुमान को भी अपने राज्याभिषेक के लिए अयोध्या में आमंत्रित किया और अब विभीषण का पुष्पक विमान उन्हें ले जाने के लिए तैयार हुआ। विमान के उड़ान भरते तक वानर सेना वहीं रही। विमान के जाने के बाद कूदते फांदते किष्किंधा की ओर चल पड़े। अब जो विमान, अब जो अभी तक जो वानर सेना राम के पास ही थी, उनकी सुरक्षा में ही थी तो जैसे ही राम का पुष्पक विमान अयोध्या की तरफ़ उड़ गया तो वो वानर सेना भी कूदते फांदते किष्किंधा राज्य की ओर चल पड़ी। विभीषण ने अपने कोषागार से उन्हें आभूषण, रत्नाभूषण दिए थे, उनकी वर्षा की थी। उसी विमान से वानरों के लिए यह मनोरंजन था जिसे जो मिला लूटा। और जो विभीषण थे, उन्होंने उपहार स्वरूप अपनी खुशी से जितने भी वानर सेना थी उनको अपने कोष अपने कोष से, अपने धन कोष से, खजाने से उनसे बहुत से अपनी वानर सेना को रत्नों के बहुत सारे आभूषण दिए हुए थे और उनकी वर्षा की थी उसी पुष्पक विमान से। वानरों के लिए यह दृश्य मनोरंजक था क्योंकि उन्हें तो धन रत्न आभूषण से कोई मोह माया नहीं थी, वह तो स्वयं ही जंगलों में निवास करते थे। और इसीलिए जब उनके पास वो रत्न आभूषण दिए गए तो उन्होंने यह मनोरंजन समझा और जिसे जो मिला उसने लूटा। अब विमान लंका से चला। उड़ान भरने के लिए के बाद उसने उत्तर दिशा पकड़ी। अब जो पुष्पक विमान था वह लंका से निकला और उत्तर दिशा की ओर बढ़ गया। उत्तर दिशा में ही अयोध्या नगरी थी। राम सीता के साथ बैठे थे, मार्ग में पड़ने वाले प्रमुख स्थान बताते जा रहे थे और जो राम थे वह सीता के पास बैठे थे और उनके रास्ते में पड़ने वाले जितने भी प्रमुख स्थान थे राम उनका वर्णन सीता के सामने कर रहे थे। रावण सीता का हरण कर उस मार्ग से लाया था पंचवटी से। उस समय सीता ने वे स्थान ठीक से नहीं देखे थे, स्थानों के नाम उन्हें ज्ञात नहीं थे। और जब रावण सीता का अपहरण करके उन्हें उसी रास्ते से लेकर आया था, जहाँ जब राम, सीता और लक्ष्मण पंचवटी में निवास कर रहे थे तो रावण ने अपनी मायावी ताकतों से और छल से सीता का हरण कर लिया था और सीता को इसी मार्ग से वह लंका में ले गए थे। तो उस समय सीता ने यह सारे सारे स्थान ठीक से नहीं देखे थे और उन्हें इन स्थानों के नाम भी मालूम नहीं थे। अब पहले रणभूमि पड़ी, फिर वह पुल जिसे नल और नील ने बनाया था, सेतु बंद। अब जब वह उनका पुष्पक विमान ऊपर आसमान में उड़ रहा था तो उन्होंने वहाँ से पहले एक रणभूमि को देखा, जहाँ पर लंका और वानर सेना के मध्य भीषण युद्ध हुआ था और फिर वह पुल भी बना जिस जिस, जिसे नल और नील नामक सेनापति ने बनाया था और जिसे राम सेतु बाँध नाम दिया गया था। किष्किंधा राज्य भी रास्ते में था। वानर राज सुग्रीव की राजधानी थी। तो हमने अपने पिछले भाग में देखा है कि, कि जो वानर राज सुग्रीव थे वह किष्किंधा राज्य के राजा थे। तो अब जो सीता के निवेदन पर सीता के आग्रह पर विमान किष्किंधा में उतारा सुग्रीव की रानियों तारा और रूपा को लेने आगे ऋष्यमूक पर्वत पड़ा और उसके बाद पंपा सरोवर। उसकी सुंदरता अद्भुत थी। अब सीता ने निवेदन किया कि अब उनके विमान को अब किष्किंधा राज्य में उतारा जाए और वहाँ से उन्होंने सुग्रीव की पत्नी रानी, उनकी रानी तारा और रूपा को भी अपने साथ अयोध्या लेने के लिए उन्होंने उस विमान में बिठाया। अब उनको आगे रास्ते में ऋष्यमूक मुख पर्वत पड़ा, जहाँ पर अपनी निष्कासित समय में राजा सुग्रीव वहाँ पर निवास करते थे और उसके बाद उसके बाद वहीं पर पंपा नामक सरोवर पड़ा। सरोवर का मतलब होता है तालाब तो और उसकी सुंदरता अद्भुत थी, निराली थी। राम ने सीता को एक पतली चमकती हुई रेखा दिखाई। सीते, देखो यह गोदावरी नदी है, ऊंचाई से इतनी छोटी दिख रही है। तो हमने अपने पिछले भागों में पढ़ा था कि कि वहाँ पर एक ऋष्यमूक पर्वत था और पंपा सरोवर भी था और गोदावरी नदी भी थी। तो राम ने सीता को दिखाया कि जो जो वहाँ पर अब वो आसमान में उड़ रहे थे तो उन्हें वहाँ पर एक नदी छोटी दिखाई दे रही थी, एक पतली रेखा की तरह और जो चमक रही थी। तो राम सीता से कहते हैं कि सीते देखो, यह गोदावरी नदी है, इसे और ऊंचाई से इतनी छोटी दिख रही है। इसी के तट पर पंचवटी है। देखो हमारी पर्णकुटी अभी भी बनी हुई है। अब जो जो राम और सीता जिस पंचवटी नामक स्थान में, जिस पर्णकुटी में रह रहे थे, पर्णकुटी का मतलब होता है कि पत्तों और उनकी पेड़ों की डाल से बनी हुई कुटी। तो जब लेखक, तब राम सीता को बता रहे थे कि हम लोग यहीं पर रहते थे और हमारी जो पर्णकुटी है वह आज भी बनी हुई है। तो सीता ने अपनी आँखें बंद कर ली, जैसे पंचवटी को पुनः देखने से डर रही हूँ। उन्हें पूरा घटनाक्रम याद आ गया और रानी सीता पंचवटी को देख कर डर गई थी, क्योंकि पंचवटी में उनके साथ जो भी हुआ, किस प्रकार छल से रावण ने उनका हरण किया, उन्हें वह पूरा घटनाक्रम याद आ गया था। इसीलिए वह पंचवटी को देखना नहीं चाहती थी। अब गंगा यमुना के संगम पर ऋषि भारद्वाज का आश्रम था, विमान वहाँ उतरा गया।
अब जहाँ पर गंगा यमुना का संगम संगम का मतलब होता है जहाँ पर दो नदियाँ मिलती हैं। तो गंगा यमुना जहाँ पर मिलती हैं तो उस संगम पर ऋषि भारद्वाज का आश्रम था। विमान उनके आश्रम में भी उतारा गया। सबने रात वहीं बिताई। ऋषि का आग्रह था, राम उसे टाल नहीं सके। अब जब ऋषि भारद्वाज ने अब राम और लक्ष्मण सीता से आग्रह किया, निवेदन किया कि वह एक रात उनके ही आश्रम में बिताएँ तो राम उनसे मना, उन्हें मना नहीं कर पाए। वहीं से उन्होंने हनुमान को अयोध्या भेजा और भरत को उनके आगमन की पूर्व सूचना देने के लिए। और राम जब ऋषि भारद्वाज के आश्रम में रात व्यतीत कर रहे थे, तब उन्होंने वहीं से हनुमान को अयोध्या भेजा और उन्होंने हनुमान को से कहा कि आप भरत को उनके अयोध्या वापस आने के आगमन की पूर्व सूचना देकर आइए, क्योंकि राम सीधे अयोध्या नहीं जाना चाहते थे। उनके मन में एक प्रश्न था कि एक संशय था, एक संशय का मतलब होता है एक शंका थी कि चौदह बरस की अवधि कम नहीं होती, कहीं इस अवधि में भरत को सत्ता का मोह तो नहीं हो गया। अब जो राम है वह मन ही मन यह बात सोचते हैं कि चौदह वर्ष जो भरत, राजा भरत है, उन्होंने अयोध्या पर राज किया है। अब राम को यह नहीं पता था कि उनके जो भाई हैं वो अपने अपने बड़े भाई के बहुत बड़े भक्त हैं और जब तक उनके भाई वनवास में रहे तो भरत भी नंदीग्राम में आश्रम में ही तपस्वियों की तरह वो भी रहे। तो राम के मन में एक संदेश था कि कहीं जो जो राज की जो चमक है उससे वह जो भरत हैं वह मोहित तो नहीं हो गए और कहीं इस अवधि में भरत को सत्ता का मोह तो नहीं हो गया। इसलिए राम ने हनुमान को भेजा कि आप जाकर उनके आगमन की सूचना दीजिए और उनसे और राम ने कहा, राम हनुमान को अयोध्या भेजते हुए राम ने यह प्रश्न रखा और हनुमान से कहा, हे वानर शिरोमणि, आप भरत को मेरे आने की सूचना दीजिएगा और ध्यान से देखिएगा कि यह समाचार सुनकर उनके चेहरे पर कैसे भाव आते हैं। यदि भरत को इस सूचना से प्रसन्नता नहीं हुई तो मैं अयोध्या नहीं जाऊँगा। भरत राज का संभाल इसमें मुझे कोई आपत्ति नहीं है। और अब जो राम है वह हनुमान से कहते हैं कि हे वानर शिरोमणि, आप आप अयोध्या जाकर भरत को मेरे आने की सूचना दे, दे दीजिएगा और आप ध्यान से उनके चेहरे की तरफ़ देखना कि यह समाचार सुनकर उनके चेहरे पर कैसे भाव आते हैं। यदि भरत को इस सूचना से मतलब मेरे आने की सूचना से यदि भरत को प्रसन्नता होती है, अगर उन्हें खुशी मिलती है तो ही मैं अयोध्या जाऊँगा और यदि इस सूचना से भरत को प्रसन्नता नहीं हुई तो मैं अयोध्या नहीं जाऊँगा। और मैं चाहता हूँ कि भरत ही अयोध्या का राज सिंहासन को संभाले, मुझे इसमें कोई आपत्ति नहीं है। तो हमने देखा है कि किस प्रकार से एक भाई अपने भाई के लिए अपना सब कुछ त्याग करने के लिए आतुर है और वहीं दूसरा भाई भी अपने बड़े भाई के प्रति कितना श्रद्धा और आदर की भावना रखते हैं कि वह अपने जब अपने बड़े भाई जिस तरह से उनके बड़े भाई वन में रहे, उसी प्रकार छोटे भाई भरत भी नंदीग्राम आश्रम में तपस्वियों की तरह रहे। अब जब हनुमान अब श्री राम के आदेश मानकर उसका पालन करते हुए हनुमान वेग से उठ चले।
जैसे उड़ रहे हो। मार्ग में निषाद राज गुह से भेंट की। अब जो मार्ग में निषाद राज गुह वही है जो जब राम, लक्ष्मण और सीता वनवास जा रहे थे तो सर्वप्रथम निषाद राज गुह से ही उनकी भेंट हुई थी। भेंट का मतलब है उसका, उनका, उनकी मुलाकात हुई थी। अब जब हनुमान राम का संदेश भरत के पास देने के लिए जा रहे थे तो उन्हें रास्ते में निषाद राज गुह से भी मिले। उनसे अयोध्या का हाल जाना। वहाँ से नंदीग्राम पहुँचे और उन्होंने भरत से कहा कि श्री राम के वनवास की अवधि पूर्ण हो गई है, वे लौट रहे हैं, प्रयाग पहुँच चुके हैं, मैं उन्हीं की आज्ञा से आपके पास आया हूँ। और जब रा, मार्ग रास्ते में उन्हें निषाद राज गुह मिले तो उन्होंने उनसे अयोध्या के बारे में बात की और वह, वह जब उन्हें पता चला कि भरत नंदीग्राम है तो वह अयोध्या से पहले सीधे नंदीग्राम आश्रम पहुँचे और उन्होंने भरत से कहा कि श्री राम के वन के वनवास की अवधि अब पूर्ण हो चुकी है। अवधि का मतलब होता है उनका समय। तो अब श्री राम के वनवास का समय अब पूरा हो चुका है और अब वे वापस अयोध्या लौट रहे हैं और वह प्रयाग नामक स्थान तक पहुँच चुके हैं और मैं उन्हीं की आज्ञा से आपके पास आया हूँ। भरत की प्रसन्नता का ठिकाना ना रहा। आंखों में आंसू, खुशी के आंसू थे। अब जो राजा भरत थे वह तो चौदह वर्षों से अपने भाई के आने की प्रतीक्षा कर रहे थे। तो जैसे ही उन हनुमान से उन्होंने सुना कि उनके भाई रा, रा, राम अब वापस अयोध्या आ रहे हैं तो उनकी प्रसन्नता का ठिकाना ना रहा। उनकी आंखों में खुशी के आंसू थे। वे बार बार हनुमान को धन्यवाद दे रहे थे यह शुभ सूचना उन तक पहुंचाने के लिए। उनके चेहरे पर केवल एक ही भाव था, प्रसन्न था। हनुमान उनसे विदा लेकर आश्रम लौट आए राम के पास। और जिस प्रकार से राम ने उन्हें भेजा था कि आप जब आप उन्हें यह सूचना दें, उन्हें मेरे आने के बारे में बताएं, तो उनके चेहरे को भाव को देखना। तो हनुमान ने वैसा ही किया। हनुमान ने जैसे ही भरत को बताया कि राम की अब चौदह वर्ष के वन, वनवास की अवधि पूर्ण हो चुकी है, अब वह अयोध्या वापस आ रहे हैं। तो जब भरत ने यह बात सुनी तो उनकी प्रसन्नता का ठिकाना ना रहा। वह बहुत अधिक खुशी हो गए और उनकी आंखों में खुशी के आंसू भी आ गए और वे बार बार हनुमान को यह शुभ समाचार सुनाने के लिए धन्यवाद कह रहे थे और उनके चेहरे पर केवल एक ही भाव था, वो भी प्रसन्नता का भाव था। अब जो हनुमान थे वह भरत से को यह सूचना देकर उनसे विदा लेकर वापस आश्रम लौट आए, भारद्वाज मुनि के आश्रम में वापस लौट आए जहाँ पर राम अभी रुके हुए थे। तो इस पाठ में लेखक ने हमें बताया है कि लंका पर विजय करने के बाद किस प्रकार राम अपने अब अयोध्या के अयोध्या की तरफ लौटे और अयोध्या में किस तरह से पूरी अयोध्या नगरी उनके स्वागत के लिए आतुर होती है। और राम अपना राम के मन में यह संदेश रहता है कि कहीं इतने वर्षों तक अयोध्या के राजकाज संभालने के कारण जो भरत हैं उनके वह सत्ता के मोह में तो नहीं बन गए, कहीं वह राज्य को अभी भी अपने पास रखना तो नहीं चाहते। इसीलिए राम हनुमान को यह संदेश देकर भेजते हैं भरत के पास कि तुम भरत के पास जाओ और उन्हें बताना कि मेरे अब वनवास की अवधि पूरी हो चुकी है और मैं वापस अयोध्या आ रहा हूँ। और जब तुम उनसे यह बात कहो तो उनके चेहरे के भाव को देखना कि वह किस प्रकार इस बात से दुखी होते हैं या खुशी होते हैं। तो जब हनुमान यह बात लेकर भरत के पास पहुँचे तो उन्हें देखा कि भरत इस बात जाके जब भरत को यह पता चला कि जो उनके राम है वह वापस आ रहे हैं, क्योंकि भरत चौदह वर्षों से उनकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। तो वो कहते हैं कि जब राम ने, जब हनुमान ने भरत को बताया कि राम आ रहे हैं तो भरत के प्रसन्नता का ठिकाना ना रहा। उनकी आंखों में खुशी आ, खुशी के आंसू आ गए थे, क्योंकि वे तो चौदह वर्ष से अपने भाई राम की प्रतीक्षा में थे और उन्हीं की तरह अब एक नंदीग्राम आश्रम में तपस्वियों की तरह निवास कर रहे थे और अब उसी आश्रम से वह अयोध्या के राज कार्यों को संभाल रहे थे। उन्होंने एक बार भी अयोध्या के राजगद्दी पर नहीं बैठा, बल्कि जब वो वो जब वो चित्रकूट में राम से मिलने के लिए गए थे तो उन्होंने राम से की जो चरण पादुकाएं उनसे ले ली थी, तो वही चरण पादुकाएं चौदह साल से वो राम, रा, से अयोध्या के राज सिंहासन पर रखी हुई थी और उन्हें राम का राम का और उनसे उनको देखकर ऐसा लगता था कि साक्षात राम यहाँ बैठे हुए हैं और उन्हीं के और उन्हीं उन्हीं चरण पादुकाओं की का आशीर्वाद लेकर जो भरत हैं वह नंदीग्राम आश्रम से सारे अयोध्या का कार्यभार संभाल रहे थे। तो अब हमारे यह भाग यहीं पर समाप्त होता है। इसका अगला भाग हम अपने अगले वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।